How to use internet in PC from mobile. So इस मेथड एंड प्रोसेस को किस तरीके से अप्लाई करना है और Internet को यूज़ किस तरीके से करना है अपने पीसी एंड लैपटॉप में। तो बेसिकली जो टॉपिक है ये स्पेशली फॉर मैं बिगिनर्स के लिए कवर कर रहा हूँ, जिन्होंने फर्स्ट टाइम अपने लाइफ में एक मोबाइल परचेज़ किया होता है। तो at the time of the beginning उन्हें एक प्रॉपर प्रोसेस नहीं पता होता है किस तरीके से जो मोबाइल का Internet है अपने लैपटॉप एंड पीसी में यूज़ करना है। तो बेसिकली यहाँ पर आप अदर मेथड का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप अपने पीसी एंड लैपटॉप में Internet यूज़ करना चाहते हैं, आप चाहे तो कोई भी डोंगल भी परचेज़ कर सकते हैं जिसके थ्रू आप Internet कनेक्ट कर सकते हैं अपने लैपटॉप में, बट अगर वो थोड़ा एक्सपेंसिव मेथड हो जाता है। बट यहाँ पर आप सिंपल सा चीपेस्ट मेथड आप भी आप यूज़ कर सकते हैं। आप अपने मोबाइल का Internet अपने पीसी एंड लैपटॉप में ईजिली यूज़ कर सकते हैं। तो इसे अप्लाई करने के लिए आपको डायरेक्टली जाना है अपने मोबाइल में और मेक श्योर कि आपके मोबाइल में जो Internet पैक है वो एक्टिवेट हो। और इसके बाद जाना है आपको मोबाइल में डेटा ऑन कर देना है और अपने मोबाइल का डेटा शेयर करने के लिए आपको ये हॉटस्पॉट का ऑप्शन ऑन कर देना है फ्रॉम here. जैसे आप इसे ऑन कर देंगे then इसके बाद लिस्ट में वाईफाई लिस्ट में आपके डाटा का नाम शो हो जाएगा। So let me show you. तो आपको जाना है डायरेक्टली Internet ऑप्शन में, यहाँ पर क्लिक करके, एंड उसके बाद यहाँ पर आपको ये वाला नाम शो हो जाएगा। आपके ये जो है मेरे नाम जो यहाँ पे शो कर रहा है ये मेरे मोबाइल के Internet का नाम यहाँ पे शो हो रहा है, इसका नाम है ये इन्फिनिक्स हॉट सेवन। कनेक्ट करने के लिए डायरेक्टली आपको इस पर क्लिक करना है और उसके बाद कनेक्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। सो दैट्स इट. जैसे कनेक्ट हो जाएगा यहाँ पे कनेक्टेड सिक्योर्ड का मैसेज शो हो जाएगा। सो नाउ एक बार चेक इट आउट करने के लिए आपको जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र में, यहाँ पर क्लिक करके। सो नाउ लेट्स मैं यहाँ पर यूट्यूब को ओपन कर लेता हूँ। So as you can see finally यहाँ पर यूट्यूब ओपन हो गया है। सो दैट्स इज ऑल अबाउट. ये है एकदम सिंपल सा और एकदम ईजी सा मेथड जिसकी हेल्प से आप यहाँ पर अपना Internet कनेक्ट कर सकते हैं अपने लैपटॉप में अपने मोबाइल के थ्रू। और लेट्स से एग्जांपल अगर आपको यहाँ पर फिर से डिस्कनेक्ट करना है Internet को अपने लैपटॉप से, तो डायरेक्टली आपको जाना है फिर से अपने वाईफाई के सेटिंग्स में और यहाँ पे जाके इसे यहाँ से डिस्कनेक्ट कर देना है। तो फाइनली यहाँ से जो Internet है फिर से डिस्कनेक्ट हो गया है। अभी फिर से अगर मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन करूँ तो यहाँ पर डायरेक्टली नेटवर्क का ऑप्शन शो करेगा। ये देखो, as you can see that, because मैंने यहाँ पे इसे डिस्कनेक्ट किया है। सो ये है एकदम चीपेस्ट मेथड जिसकी हेल्प से आप Internet यूज़ कर सकते हैं अपने पीसी एंड लैपटॉप में अपने मोबाइल के Internet डेटा का यूज़ करके। So this will help you in 2020 and 2021।